गुरु प्यारी सासंगत जी प्यार भरी राधा स्वामी जी सासंगत जी आज की वीडियो को पुरा ज़रूर देखिए अगर वीडियो अच्छे लगती है तो वीडियो को ज़रूर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले सासंगत जी ये जो साखी है वे बाबा ज लेने के बाद सिम्रन करने के बाद सेवा करने के बाद कौन से ससंगी दुखी रहते हैं। बाबा जी ने कहा कि वही ससंगी दुखी रहते हैं जिनका मनी बेचैन रहता हैं जो अपने उस सचे प्रमात्मा अपने सत्गुर पर विश्वाश नहीं कर पाते और जब वैं सिम्रंद पर बैठते हैं तब भी उनका ध्यान इदर उदर बढ़कता है बाबा जी ने कहा कि अपने जो सब कुछ अपने सत्गुर पर द्यारते हैं तब देखो कि सत्गुर उनको कैसे पार निंगालता है ये तो दुनिया का सूल है कुछ दोगे तो कुछ मिलेगा आपको भी अपने सत्गुर के प्रति अपनी शर्धा और विश्वाश रखना होगा तभी सत्कुर आपको हर मुश्किलों से पार निंगार लेगा बाबजी ने कहा कि धाई घंटे सिमरन जब करो तो अपना मन सिर्फ सिमरन की ओर ध्यान दे इधर उदर अपने घर वालों की चिंतां को छोड़कर सिमरन पर ध्यान दे क्यूंकि हमने अकेले जाना है कोई हमारा सहात नहीं निभाता जितनी भी दुनिया है वो मतलबी दुनिया है हर कोई ना कोई किसी को चाहिए सिर्फ एक सचा प्रमात्मा ही है जो बिना स्वार्थ के हम से रिष्टा निभाता है तो उनसे पृरीत लगए और भजन सिम्रन कीजिए आपको जरूर सुफलता मिलेगी जो कहते हैं कि हमें भजन सिम्रन में मन नहीं लगता एक बार बैठ कर तो देखो एक बार नहीं लगएगा दो बार नहीं लगएगा धीरे धीरे आपको इसकी आदत हो जाएगी जैसे आप पांच मिनित बैठते हैं दस मिनट और एक ना एक दिन आप थाई घंटे सिम्रन पर बैखना सरूर शुरू करतेंगे और सिम्रन करें क्यूंकि सिम्रन ही आपके मन को जो पर चैनी होती है जो आपका ध्यान इधर उदर होता है सिम्रन के जरीए ही वै बाहर आएगा और कुछ नहीं मिलेगा आपको जित्ती लोग से बाहर निकाल सकता है अगर सिम्रन नहीं करेंगे तो फिर चनमरन के चक्रों से कभी भी नहीं निकल पाएंगे तो सासंग जी बाबा जी कहते हैं जो सासंगी मेरी बात मान कर भजन सिम्रन करता है जा पूरा ध्यान करता है मैं उससे कभी दुखी नहीं होता दुखी नहीं होने देता, एक बार मुझ पर यकीन करके तो देखो, एक बार मुझ पर विश्वाश करके तो देखो, तुम्हारे कदमों में दुनिया की हर खुशी लादूंगा, सिरफ बेशर्त है कि तुम्हें धाई घंटे सिम्रन करना होगा, तो सासंगत जी आप भी भज